गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट। देखिए, पढ़ने का ये सबसे बढ़िया मौसम चल रहा है और चूँकि आपका एग्ज़ाम भी है एक महीने के बाद, तो इस मौसम का लाभ उठाइए। चूँकि ना ज़्यादा ठंडी पड़ रही है और ना ही ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, मतलब मौसम बहुत ही ज़बरदस्त है पढ़ने के लिए। आप चाहें तो सुबह में ही तीन चार घंटे पढ़ करके अपने दिन भर का जो स्ट्रेस है उसको हल्का कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट, जब सुबह में आप पढ़ाई कर लेते हैं ना तो आपको दिन भर बहुत ही एनर्जेटिक महसूस होता है, चूँकि आपके माइंड में ये रहता है कि हाँ हमने आज इतना पढ़ाई कर लिया है, ठीक है। तो अपने पढ़ाई का ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा जो है उस सुबह में ही आप रखिए, ठीक है। बाकी आइए देखते हैं आज का ये पहला वीडियो जो है कि इंडिका निम्नलिखित में से किसकी कृति है। आप बिलीव कीजिए कि ये क्वेश्चन Airforce में पूछा जा चुका है। इंडिका एक बुक का नाम है जिसको किसने लिखा है? मेगास्थनीज ने। मेगास्थनीज ने लिखा है, याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि भारत के किस क्षेत्र में चूड़ी का उद्योग स्थापित है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि फिरोजाबाद में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैक मोहन रेखा सीमा जो है कि विभाजित करती है, तो कौन से दो देशों को विभाजित करती है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, भारत और चीन। एक क्वेश्चन आपसे पूछेंगे कि भारत और पाकिस्तान के बीच की जो सीमा रेखा है उसका क्या नाम है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, दास प्रथा को कौन से गवर्नर ने समाप्त किया? दास प्रथा को कौन सा गवर्नर ने समाप्त किया? तो ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, Lord Ellenborough. Next question dear student यहाँ पर है आपके एग्जाम के लिए कि यूरिया खाद से पौधों को निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मिलता है? ऑप्शन आपके सामने है और हमें पता है कि Airforce की जो भी तैयारी कर रहे हैं ज़्यादातर बच्चे जो है कि वो फार्मर फैमिली से हैं, यानी किसान फैमिली से हैं। तो आपने खाद देखा होगा, यूरिया देखा होगा, तो यूरिया के बोरी पे आपने देखा होगा कि नाइट्रोजन लिखा होता है ना, नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा उसमें पाया जाता है। तो यूरिया खाद से पौधों को कौन सा तत्व मिलता है? नाइट्रोजन मिलता है, याद रहेगा ना। ऑप्शन नंबर क्या से हो जाएगा? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया था? पेनिसिलिन का आविष्कार जो है कि लुई पाश्चर ने किया था। किसने किया था? किसने किया था? सॉरी, अलेक्जेंडर ने किया था। ऑप्शन नंबर डी, कंफ्यूजन के लिए सॉरी। पेनिसिलिन का जो आविष्कार है वो किसने किया था? अलेक्जेंडर ने किया था। किसने किया था? अलेक्जेंडर ने। अगला कि जेनर के किस रोग का टीका सर्वप्रथम लगाया बनाया था? जेनर ने। तो जेनर ने सर्वप्रथम जो है कि किसका टीका बनाया था? चेचक का बनाया था। अच्छा, जो लुई पाश्चर हम बोले थे ना, वो रेबीज, रेबीज के इलाज का खोज किया था। किसने किया था? लुई पाश्चर ने। रेबीज के इलाज को किसने खोजा था? लुई पाश्चर ने। और पेनिसिलिन वाला जो है कि वो अलेक्जेंडर ने किया था और जेनर ने चेचक का किया था, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य के पाचक तंत्र का भाग है? ठीक है, तो ऑप्शन देख करके यहाँ पर बताना है कि मनुष्य के पाचन तंत्र का भाग कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी अग्नाशय, ठीक है। अगला देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है कि इकोलॉजी विज्ञान निम्नलिखित में से किसका अध्ययन करता है? इकोलॉजी विज्ञान, तो देखिए पौधे और पशुओं का उनके पर्यावरण के साथ संबंध, इकोलॉजी, ठीक ना, पौधे और पशुओं का जो है कि संबंध बताता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि शरीर में रक्त अल्पता की बीमारी का नाम है। बॉडी में जब खून की कमी हो जाती है तो उस बीमारी को क्या कहते हैं, एनीमिया। एनीमिया हो गई है तो समझ लीजिए कि बॉडी में रक्त की कमी है। अगला क्वेश्चन देखिए कि पौधे तथा पेड़ों के पत्तों का रंग हरा होने का कारण है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आसान भी है, बताइएगा कौन सा सही हो जाएगा। जी हाँ, ऑप्शन नंबर क्या, बी, क्लोरोफिल। क्लोरोफिल की वजह से डियर स्टूडेंट पौधे और पत्तों, पेड़ों के पत्ते जो क्या होते हैं, हरे होते हैं। हरियाली जो दिखती है वो किसकी वजह से दिखती है, क्लोरोफिल की वजह से दिखती है। अगला देखिए क्वेश्चन है कि किस खनिज से रेडियम प्राप्त होता है? रेडियम किस खनिज से? तो ये है पिच ब्लेड, पिच ब्लेड से रेडियम प्राप्त होता है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस खनिज द्वारा लोहा प्राप्त होता है? किस खनिज द्वारा लोहा प्राप्त होता है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हेमेटाइट। हेमेटाइट काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। नेक्स्ट है कि पॉलीग्राफ, पॉलीग्राफ है तो पॉलीग्राफ क्या है? ये झूठ पकड़ने की यंत्र है, झूठ पकड़ने की मशीन है पॉलीग्राफ। आप शक्तिमान देखते थे तो गंगाधर जो था झूठ पकड़ू यंत्र इसको बोलता था, किसको? पॉलीग्राफ को, है ना। चलिए मूवी वगैरह में आप देखते होंगे इसका इस्तेमाल किया जाता है, दिखाया गया है। अगला है कि वेंचुरी ट्यूब का प्रयोग किया जाता है। वेंचुरी ट्यूब का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो ये द्रव के प्रवाह की दर को मापने के लिए, है ना, कि द्रव कितनी प्रवाह से बह रहा है। तो आज के लिए इतने जीके के क्वेश्चन, और उम्मीद है कि आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। चैनल पर तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। डियर स्टूडेंट, समय बहुत ही कम है, आप अपनी राय ज़रूर दे सकते हैं, बाकी कोई भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए Jai Hind, Vande Mataram.